ईरान का इजराइल पर ताबड़तोड़ हमला जारी है, लेकिन इजराइल की ओर से कोई प्रतिक्रिया अब तक नहीं दी गई है, क्योंकि ईरान के हमलों का इजराइल पर कोई असर नहीं दिख रहा है। ईरान की ओर से दागे गए करीब 300 रॉकेट्स और मिसाइल्स में से निन्यानवे फीसदी को इजराइल ने हवा में ही मार गिराया। कहा जा रहा है कि हमलों को नाकाम करने के लिए इजराइल के पास तगड़ा air defence system है। फिलहाल इजराइल से 1800 किलोमीटर दूर बैठा ईरान अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की शांति बरतने की अपील के बावजूद चुप बैठने के मूड में दिख नहीं रहा है। 13 अप्रैल की रात तक ईरान ने 300 से ज्यादा ड्रोन और मिसाइल के जरिए इजराइल पर हमले किए, लेकिन इजराइल ने अपने मजबूत एयर डिफेंस और सहयोगी देशों की मदद से इन मिसाइल्स और ड्रोन के हमलों को नाकाम कर दिया। सवाल ये कि जब दोनों देशों के बीच 1800 किलोमीटर की दूरी है, तो ईरान ऐसे कौन से ड्रोन और मिसाइल का यूज कर रहा है? ईरान की सेना के मुताबिक उसके पास ऐसे ड्रोन्स हैं जो 2000 किलोमीटर दूर जाकर हमला कर सकते हैं। इनमें शाहेद 136 शामिल है, जो 50 किलो तक का हथियार लेकर उड़ सकता है। ऐसे करीब एक सौ पचासी ड्रोन के जरिए ईरान ने इजराइल पर हमला किया है। इसके अलावा 1700 किलोमीटर की रेंज वाली एमाद बैलिस्टिक मिसाइल भी ईरान के तरकश में मौजूद है। 13 अप्रैल की रात तक ईरान की ओर से जो मिसाइलें दागी गईं, उनमें पावेह मिसाइल भी शामिल है, जिसकी रेंज 1650 किलोमीटर है। एमाद बैलिस्टिक मिसाइल मीडियम रेंज की मिसाइल मानी जाती है। इसमें 750 किलोग्राम तक का वारहेड ले जाने की क्षमता होती है। इसमें मैन्यूवरेबल रीएंट्री व्हीकल की खासियत भी है, यानी जरूरत के वक्त इसकी दिशा में भी बदलाव किया जा सकता है। 2016 से ईरानी सेना इस मिसाइल का यूज कर रही है। ईरान के पास गदर 110 बैलिस्टिक मिसाइल भी है, जिसकी रेंज करीब 2000 किलोमीटर है। इसके अलावा ईरान 2000 किलोमीटर रेंज वाले शाहिद ड्रोन भी यूज कर रहा है। इजराइल के पास iron dome और एरो तीन hypersonic surface to air missile system है, जो आसमान में ही मिसाइलों और ड्रोन्स को नस्तेनाबूद कर दे रहा है। इसके अलावा सीडोम air defence system भी इजराइल के पास है, जिसके जरिए वो ईरान के हमलों का मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। इजराइल के iron dome को पूरी दुनिया में बेस्ट air defence system के रूप में जाना जाता है। पिछले साल अक्टूबर में हमास से जंग शुरू होने के बाद इजराइल ने इसी iron dome से हमास की मिसाइल और ड्रोन्स के हमलों को नाकाम किया था। iron dome और आयरन बीम के अलावा इजराइल के पास लेजर मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी है, जिसकी टेस्टिंग पहली बार अप्रैल 2022 में की गई थी। कहा जाता है कि ये iron dome और आयरन बीम से काफी सस्ता है। हालांकि फिलहाल इजराइल इसका यूज नहीं कर रहा है।